प्रिय हिंदी मित्रों, नमस्कार। Hightech Hindi परिवार में आपका स्वागत है। एक नए वीडियो के साथ हम पुनः उपस्थित हैं। आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, किंतु यह वीडियो सिर्फ उन विद्यार्थियों के लिए है जो आने वाले दिनों में NTANETJRF की परीक्षा दे रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ यह वीडियो उनके लिए है जो NTANETJRF की परीक्षा दे रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम उनके द्वारा जो बार-बार आग्रह किया जा रहा था, उन प्रतियोगियों के द्वारा, उन मित्रों के द्वारा कि सर इन पर पुस्तकें बताइए, हमको कौन सी पुस्तक पढ़नी चाहिए कि हमारा NTANETJRF आसानी से क्लियर हो जाए, ऐसे मित्रों के लिए यह वीडियो है। इसमें हमने इकाई वाइज जिस तरीके से इकाई के हिसाब से पाठ्यक्रम बनाया गया है, उसी प्रकार उन इकाइयों के लिए कौन सी पुस्तकें पढ़नी है इसकी बात हमने इसमें इस वीडियो में की है। तो जो हमारे TGTPGT के मित्र हैं, जो KVSNVS के मित्र हैं, उनके लिए ये पुस्तकें तो ज़रूरी है, लेकिन इनके साथ कुछ और पुस्तकें हो सकती हैं। तो हम उसके लिए एक दूसरा वीडियो लेकर के आएंगे जिसमें हम आपको TGTPGT या कॉलेज लेक्चरर की अन्य परीक्षाओं के लिए पुस्तकें बताएंगे। आज की वीडियो में सिर्फ और सिर्फ NTANETJRF देने वाले मित्रों के लिए हम यह वीडियो लेकर के आए हैं। बहुत महत्वपूर्ण है और सबसे ज़रूरी बात यह है कि ये पुस्तकें ऐसी हैं कि इनको आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इनमें से एक भी गाइड नहीं है, सभी की सभी प्रमाणिक पुस्तकें हैं। Hightech Hindi गाइडों का समर्थन नहीं करता है, इसलिए हम आपको इस वीडियो में कोई भी गाइड नहीं बताएंगे। अगर आपको गाइड पढ़ना ही है तो आप अपनी व्यक्तिगत रुचि के हिसाब से बाज़ार में एक दो नहीं हज़ारों लाखों की संख्या में गाइड उपलब्ध हैं, अच्छी और बुरी, उनमें से आप किसी भी एक गाइड का चुनाव कर सकते हैं। इकाई एक, इकाई एक जो है वो भाषा विज्ञान और हिंदी भाषा पर केंद्रित है। इस इकाई एक के लिए आपको जो सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक पढ़नी है वह है हिंदी भाषा। पुस्तक का नाम है हिंदी भाषा और लिखा है इसे, इसे हरदेव बाहरी ने। भाषा विज्ञान पर केंद्रित है यह पुस्तक हिंदी भाषा हरदेव बाहरी। आप यदि बाजार में जाते हैं, दुकान पर इस पुस्तक को आप खरीदते हैं और आपके पास NTANETJRF का सिलेबस है, उस सिलेबस के हिसाब से अगर इसका पाठ्यक्रम आप मिलाएंगे, जो अनुक्रमणिका होती है पुस्तक की, जो अगर आप उसको मिलाएंगे तो आप देखेंगे कि हूबहू जिस प्रकार सिलेबस में दी हुई हैं चीज़ें, उसी प्रकार उसी हेडिंग के साथ हरदेव बाहरी की पुस्तक में भाषा विज्ञान की जानकारी दी गई है। हिंदी भाषा बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है। पूरा पाठ्यक्रम वो हिंदी भाषा से की शुरुआत से लेकर देवनागरी लिपि और संपर्क भाषा, राष्ट्रभाषा, इन सारी चीज़, कंप्यूटर, हिंदी, इन सब पर बात की गई है इस एक पुस्तक में। इकाई एक को अगर कोई एक पुस्तक कवर करती है और मेरी जानकारी में वह पुस्तक है तो उसका नाम है हिंदी भाषा, हरदेव बाहरी की पुस्तक है।
इस इकाई में हिंदी भाषा के साथ साथ व्याकरण भी पूछा जाता है, व्याकरण का पार्ट भी लगा हुआ है और उसको पढ़ने के लिए जो सबसे अच्छी पुस्तक है, सबसे प्रामाणिक पुस्तक है हिंदी में, उसका नाम है वासुदेव नंदन प्रसाद की पुस्तक है हिंदी भाषा एवं व्याकरण। हिंदी भाषा और व्याकरण की ये पुस्तक है। इन दो पुस्तकों को आपको अनिवार्य रूप से अपने पास रखना है। अगर इन दो पुस्तकों को आप परीक्षा में पढ़कर जाते हैं तो इकाई एक से आपका एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा, और अगर इन पुस्तकों को आप नहीं पढ़ते हैं तो इकाई एक की आपकी संपूर्ण तैयारी भी नहीं होगी। ऐसे में अगर आप वाकई सीरियस हैं तो आपको इन दोनों किताबों को पढ़ना ही पढ़ना है। हिंदी भाषा हरदेव बाहरी, हिंदी भाषा एवं व्याकरण वासुदेव नंदन प्रसाद, ये दोनों अति महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं। सिर्फ और सिर्फ इनमें भाषा विज्ञान दिया हुआ है और हिंदी भाषा की बात की गई है। बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है। इसके अलावा अगर कोई अन्य पुस्तक आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। इन पुस्तकों के अलावा इस वीडियो में जितनी भी पुस्तकें बताई गई हैं उनके अलावा भी आप पुस्तकें पढ़ सकते हैं, लेकिन उसका उपयोग आपको उसी प्रकार करना है जैसे कि हम अपने इष्ट देव की पूजा करते हैं, इष्ट देव के मंदिर जाते हैं, तो हम ऐसा नहीं करते हैं कि हम अन्य जो भगवान हैं उनके मंदिर नहीं जाते, हम उनके भी मंदिर जाते हैं, लेकिन हम इष्ट देव की विशेष पूजा करते हैं। तो जो ये पुस्तकें हैं ये विशेष हैं, खास हैं, इनको आपको पढ़ना ही पढ़ना है। अगर आपने इनको नहीं पढ़ा तो फिर समस्या जो है आपके सामने आएगी आएगी। इकाई दो जो है, इकाई दो ये आम इकाई है, इसको हम पढ़ते रहते हैं, कुछ इसमें खास नहीं है। आपके पास इसके लिए तमाम सारी किताबें भी होंगी। फिर भी जो सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है वो है हिंदी साहित्य का इतिहास, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक है। ये कोई आपको नहीं बताएगा, लेकिन हम बताएंगे, हम वजह भी बताएंगे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक क्यों महत्वपूर्ण है। दूसरी पुस्तक है हिंदी साहित्य का इतिहास, डॉक्टर नगेंद्र और हरदयाल ने मिलकर के लिखा है। तीसरी पुस्तक है हिंदी गद्य का इतिहास, रामचंद्र तिवारी की पुस्तक है। और अगली पुस्तक है हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास, बच्चन सिंह का। इस पुस्तक को आपको क्यों पढ़ना चाहिए? आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य को आपको इसलिए पढ़ना चाहिए कि हिंदी में जितने भी कथन कारण के प्रश्न आते हैं वो इसी पुस्तक से आते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक किताब से आता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक है हिंदी साहित्य का इतिहास। हिंदी साहित्य के इतिहास की संपूर्ण जानकारी अगर आपको प्राप्त करनी है तो उसके लिए जो पुस्तक है वह है डॉक्टर नगेंद्र और हरदयाल की। इसके परिवर्धित संस्करण आया करते हैं तो इसमें लेटेस्ट जानकारियाँ होती हैं, इसके लिए ये पुस्तक महत्वपूर्ण है। इसमें सरसरी तौर पर पूरे हिंदी साहित्य के इतिहास को कवर किया गया है। हिंदी का गद्य साहित्य पुस्तक आचार्य रामचंद्र तिवारी की पुस्तक है, बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है। इसमें आधुनिक गद्य विधाएं जो हैं उपन्यास, कहानी, नाटक, निबंध, इन सब में, इन सबको लेकर 2010 तक की जो सभी रचनाएं हैं उन सबको इसमें संकलित किया गया है। बहुत महत्वपूर्ण है, उन सब पर जानकारियाँ दी गई हैं। तो ये पुस्तक भी अनिवार्य है। और अगला जो ये पुस्तक है हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास, ये इस मामले में खास है क्योंकि इसमें जो 1980-90 के बाद के जो भी हिंदी साहित्य में परिवर्तन हुए हैं वो आपको किसी अन्य पुस्तक में नहीं मिलेंगे, सिर्फ इसमें मिलेंगे। जैसे कि विमर्श हैं, स्त्री विमर्श है, दलित विमर्श है, उत्तर आधुनिकता, आधुनिकता, अस्तित्ववाद, विखंडनवाद, इन सब पर थोड़ी ही सही लेकिन इन पर जानकारियाँ दी गई। हिंदी के जो अन्य पुस्तकें हैं, जो अन्य गाइडें हैं, उनमें तो उतनी भी जानकारी नहीं मिलती है। इस लिहाज से ये पुस्तक बहुत महत्वपूर्ण है और सभी प्रामाणिक पुस्तकें हैं हिंदी की। तो जो इकाई दो है उसके लिए ये सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है। इसके अलावा अगर आप कुछ पढ़ते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन इनको तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। अगर आप इनको नहीं पढ़ते हैं तो समस्या होने वाली है। हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक है। हिंदी साहित्य का इतिहास नगेंद्र और हरदयाल की पुस्तक है। हिंदी का गद्य साहित्य रामचंद्र तिवारी की पुस्तक है। और हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास ये बच्चन सिंह की पुस्तक है। इकाई तीन, इसके लिए हम कुछ नहीं पढ़ते हैं लेकिन हमें पढ़ना चाहिए। साहित्य शास्त्र बहुत महत्वपूर्ण है। काव्य शास्त्र और साहित्य शास्त्र से प्रश्न आते हैं और अक्सर गलत होते हैं। बहुत पतली और बहुत आसान और बहुत सरल शब्दों में लिखी गई है पुस्तक भारतीय काव्यशास्त्र, ये आपको ज़रूर से ज़रूर पढ़ना चाहिए। निशा अग्रवाल की पुस्तक है। और जो दूसरा काम आप कर सकते हैं वो पढ़ सकते हैं इग्नू के, न केवल इग्नू बल्कि राजर्षि टंडन या Vardhaman, Mahavir open university, open university का कोई भी पाठ्यक्रम हो तो उससे आप भारतीय एवं पाश्चात्य काव्यशास्त्र पढ़ सकते हैं, आसानी से तैयारी होगी। पाश्चात्य काव्यशास्त्र की एक महत्वपूर्ण पुस्तक है, हिंदी में आसानी से पुस्तकें नहीं मिलती हैं। निर्मला जैन और कुसुम बांठिया की पुस्तक है, ये राजकमल प्रकाशन से छपी हुई है। अगर ये पुस्तक आपको मिलती है, आप इसे पढ़ते हैं तो साहित्य शास्त्र की आपकी संपूर्ण तैयारी होगी इन तीन पुस्तकों से। भारतीय काव्यशास्त्र निशा अग्रवाल की पुस्तक है, भारतीय एवं पाश्चात्य काव्यशास्त्र इग्नू के नोट्स हैं, अगर वो आपको मिलते हैं तो उनसे एक अच्छी तैयारी आपकी होगी काव्यशास्त्र साहित्यशास्त्र की। पाश्चात्य काव्यशास्त्र निर्मला जैन और कुसुम बांठिया की एक अच्छी पुस्तक है, इसको आपको पढ़ना चाहिए। इकाई चार वैचारिक पृष्ठभूमि है, इस पर तो सामग्री मिलती ही नहीं है, इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। पंद्रह जनवरी के बाद हम जो भी UGC-NET के पाठ्यक्रम में लगे हुए हैं सिलेबस, उनके हिसाब से इन पर वीडियो लेकर के आएंगे। उन वीडियोस को ही आप देखेंगे, वही आपके लिए महत्वपूर्ण है। हिंदी की किसी भी किताब में इन पर अलग से जानकारी नहीं मिलती है। नवजागरण हो, पुनर्जागरण हो, गांधीवाद है, अंबेडकरवाद है, लोहिया दर्शन है, इन सब पर जानकारी नहीं मिलती। एक पुस्तक है जिसमें थोड़ी बहुत जानकारी मिल सकती है और प्रामाणिक पुस्तक है, वह है हिंदी की पारिभाषिक शब्दावली, अमरनाथ की पुस्तक है, राजकमल प्रकाशन से यह भी छपी है। पुस्तक बहुत महत्वपूर्ण है। वैचारिक पृष्ठभूमि का जो आपका सिलेबस है उसमें कई सारी चीज़ें इस पुस्तक में आपको मिलेंगी, अति महत्वपूर्ण है। इसके अलावा आपको हमारे वीडियो देखने पड़ेंगे, उन वीडियोज़ में हम इस इकाई को पूरा का पूरा, पूरी इकाई को कवर करेंगे और हम आपको ये बताएंगे कि प्रश्न किस प्रकार से यहाँ से बनते हैं और कौन-कौन सी तथ्य हैं, कौन सी जानकारियाँ हैं जो आपको, आपके लिए ज़रूरी हैं। अगली जो इकाई है, इकाई पाँच, हिंदी कविता की इकाई है। इसमें सेलेक्टिव जो कविता के पोर्शन हैं वो लगे हुए हैं, उनके लिए आपको उन पुस्तकों को खरीदना ही पड़ेगा, पढ़ना ही पड़ेगा और उसके लिए कोई विकल्प नहीं है। पाठ्यक्रम जब से बदला, इसके पहले का जो पाठ्यक्रम था उसमें ऐसी सेलेक्टिव चीज़ें नहीं लगी हुई थी। आप हिंदी कविता, हिंदी उपन्यास, हिंदी कहानी, हिंदी नाटक और हिंदी निबंध, ये जो सभी पोर्शन हैं इकाई आठ, इकाई नौ और इकाई छः सात, इनके जो सेलेक्टिव पोर्शन हैं वो आपको पढ़ने पड़ेंगे। इसके लिए एक हिंट है कि ये आप कहाँ से पढ़ सकते हैं। आप परेशान होंगे कि इनको किस प्रकार पढ़ा जाए, तो सबसे आसान तरीका है कि हमने स्नातक परास्नातक की कक्षाओं में जब हिंदी पढ़ी थी तो अगर हम इस सिलेबस को कायदे से देखते हैं तो हमें पता चलेगा कि इनमें से कई निबंध, कई नाटक ऐसे थे जो हमने उस समय पढ़े थे, कई कविताएं ऐसी थी जिनकी व्याख्याएं पढ़ी थी। उन्हीं को हमसे, हमको फिर से खोज करके पढ़ना है, उन्हीं का रिवीजन करना है और वहीं से ये प्रश्न आएंगे। अब कोई अभी तक ऐसी गाइड नहीं छपी है, कोई भी ऐसी पुस्तक नहीं है हिंदी की जिनमें ये संपूर्ण चीज़ें मिल जाएं। आप पृथ्वीराज रासो का रेवा तट अगर खोजेंगे तो आपको कहीं नहीं मिलेगा। ध्रुव स्वामिनी पर अगर आप मैटर ढूंढते हैं तो आपको कहीं नहीं मिलेगा। हिंदी निबंधों में अगर आप भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है इस पर मैटर खोजेंगे तो आपको कहीं नहीं मिलेगा। इसलिए इन सबको आपको एक एक करके धीरे धीरे पढ़ना चाहिए। इकाई दस जो है ये भी महत्वपूर्ण है। हिंदी गद्य की अन्य विधाएं हैं इकाई दस के अंतर्गत। इसमें रामवृक्ष बेनीपुरी की माटी की मूर्तें हैं, महादेवी वर्मा की ठकुरी बाबा है, तुलसीराम का मुर्दहिया है, शिवरानी देवी का प्रेमचंद घर में है, मन्नू भंडारी का एक कहानी यह भी है और विष्णु प्रभाकर का आवारा मसीहा है। इन सब पर ये बहुत बड़ी बड़ी पुस्तकें हैं, मोटी मोटी पुस्तकें हैं, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ पृष्ठों की पुस्तकें हैं। अगर आपकी रुचि है तो आप इनका अध्ययन करें। अगर आपको कोई समस्या है तो कोई बात नहीं है, आप अन्य तैयारी करिए, इन पर हम वीडियो लेकर के आएंगे। एक एक करके इन सभी चीज़ों पर आपको वीडियो मिलेंगे। तो ये जो चैप्टर है आप में, उनका जो पहली इकाई है, दूसरी और तीसरी इकाई के लिए जो महत्वपूर्ण पुस्तकें थीं, अनिवार्य पुस्तकें हैं, उनकी बात की गई है। आपको यहाँ वहाँ भटकने की ज़रूरत नहीं है। इन पुस्तकों को आप अगर आंख मूंद करके पढ़ते हैं, उनसे नोट्स बनाते हैं, नोट्स नोट्स किस प्रकार बनाने हैं वो भी हम आपको बताएंगे एक वीडियो में कि किस प्रकार से आपको इन पुस्तकों को पढ़ करके नोट्स बनाने हैं, कैसे नोट्स बनाएंगे तो प्रश्न वहाँ से आसानी से आ जाएंगे। तो उन सब पर हम बात करेंगे। जो सेलेक्टिव पोर्शन है उनको लेकर के आपको परेशान नहीं होना है। निबंध, नाटक, उपन्यास, कहानी, ये जो भी चीज़ें हैं, हिंदी कविता, इन सब पर हम वीडियो लेकर के आएंगे। तो आपको इनको लेकर के टेंस होने की ज़रूरत नहीं है, डिस्टर्ब होने की ज़रूरत नहीं है। आपको हिंदी साहित्य का इतिहास, भाषा विज्ञान और काव्य शास्त्र, इन पर अच्छी पकड़ बनानी चाहिए जिससे कि आप अधिक से अधिक प्रश्नों को कर सकें। तो ये जो वीडियो है ये पूरी तरीके से NTANETJRF की सिलेबस पर आधारित है।
और उसके लिए ही ये पुस्तकें हैं। तो जो मित्र NTANETJRF की तैयारी कर रहे हैं वे इस वीडियो को देखें, अनिवार्य पुस्तकों को खरीदें और उनको पढ़ें, निश्चित रूप से उनको सफलता मिलेगी। तो इस प्रकार दो अन्य पुस्तकें हैं जो गाइडों के रूप में नहीं कही जा सकती हैं। प्रतियोगिता साहित्य का हिंदी साहित्य है, प्रतियोगिता साहित्य की तरफ से जो हिंदी की पुस्तक निकली हुई है ये महत्वपूर्ण है, आप पढ़ सकते हैं। इसमें सरसरी तौर पर ढेर सारी जानकारियाँ दी गई हैं। और घटना चक्र ये इलाहाबाद से छपता है। NTANETJRF की विगत वर्षों के प्रश्न पत्र को इन्होंने हल किया है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये दो आपको और खरीदने चाहिए, प्रतियोगिता साहित्य की हिंदी की पुस्तक और घटना चक्र NTANETJRF की जो विगत वर्षों के प्रश्न पत्र हैं ये 100% आपके लिए कारगर है। इसके अलावा मैं एक बात और आपको बता दूं, मार्केट में जितनी भी गाइडें उपलब्ध हैं, फिर वो किसी की भी गाइड हो, कितनी भी बिक रही हो, वो सभी ने सिर्फ और सिर्फ इन्हीं पुस्तकों का पृष्ठपोषण किया है, कॉपी पेस्ट किया है। वो उनसे आपको कोई लाभ नहीं होने वाला है। बार बार आप उन्हीं को पढ़ रहे हैं, सभी लोग उन्हीं को पढ़ रहे हैं, जितने प्रतियोगी हैं आप सोच करके देखिए सब उसी को पढ़ रहे हैं, लेकिन सब सफल नहीं हो रहे हैं। एक प्रतिशत जे आर एफ और छः प्रतिशत नेट, आप सोच सकते हैं कि उन छः प्रतिशत लोगों ने कितनी तैयारी की होगी या एक प्रतिशत लोगों ने कितनी तैयारी की होगी। बाकी जो सौ प्रतिशत लोग हैं वह सभी गाइडें पढ़ रहे हैं, लेकिन सबका सिलेक्शन नहीं हो रहा है। ऐसे में आपको क्या करना है, हिंदी की जो महत्वपूर्ण और अनिवार्य पुस्तकें हैं उनको पढ़ना है, उनसे नोट्स बनाने हैं। छः महीने का समय बहुत होता है, आपको सारा सिलेबस कवर होगा और आपको निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी। तो इन पुस्तकों का आप अध्ययन करें। ढेर सारी शुभकामनाएं आपको। नया वीडियो लेकर के हम शीघ्र आएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। किसी भी प्रकार का प्रश्न हो, कोई समस्या हो, कोई सुझाव हो या किसी प्रकार का कोई सहयोग हो तो आप हमें मेल कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, हम उनका यथोचित उत्तर देने का प्रयास करेंगे। तब।